नमस्ते।
स्वागत है जी आप सबका Chatora Point की एक और नई वीडियो में। और भाई आज की वीडियो में पंकज हमारे साथ नहीं है क्योंकि उसकी जो है ना तबीयत थोड़ी सी ज़्यादा ख़राब हुई है, उसको कोल्ड और फीवर हो रखा है, तो मे भी शायद वो एक आध दिन में ठीक हो जाएगा और नेक्स्ट वीडियो में पंकज भी हमारे साथ में होगा। आज जो है ना मेरे लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज था कि मुझे वीडियो बनानी है नोना के साथ, तो वीडियो ऐसी होनी चाहिए जो बच्चों के पर्पज़ की होनी चाहिए। तो फाइनली जो है ना मुझे टॉपिक मिल गया है। आज जो है ये वीडियो है किड्स स्पेशल।
आज हमने दो चीजें मंगवाई है, एक बर्गर क्लब है, एक मैकडोनल्ड्स है।
बर्गर क्लब से जो हमने मंगवाया है ना जी, इसका नाम है किड्स मील और मैकडोनल्ड में आप लोगों को पता है कि वो हैप्पी मील के नाम से आता है। दोनों के प्राइस में काफ़ी फ़र्क है। अब उस प्राइस के हिसाब से दोनों जी ने चीज़ें क्या दे रहे हैं ना, आपको एक एक करके दिखाते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को
सब्सक्राइब करो और हाँ, घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें।
तो भाई अब बारी है जी इनको ओपन करने की। बेटा पहले कौन सा वाला ओपन करें?
The burger club.
The burger club, चलो ठीक है जी। सबसे पहले आपको दिखा रहे हैं जी, ये तो इसका बिल जो मैं आपको बाद में सारी की सारी डिटेल दूंगा और इसको खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। एक तो पेप्सी आपको नज़र आई गई, ये 200 सौ एम एल की जो है हमें साथ में पेप्सी मिली है, जो कि मुझे लगता है कि सही नहीं है। इनको जो है ना कोई जूस वगैरह कोई चीज़ देनी चाहिए। और ये तो है जी फ्राइज, काफ़ी अच्छे आए हैं। नोना कैसे लग रहे हैं?
अच्छा लग रहा है,
अच्छे लग रहे हैं। हल्के हल्के से जो है ना ऊपर हल्के हल्के अगर आप देखोगे तो मसाले हैं, तो फिर भी मैं आपको बाद में दिखाऊंगा सही से। कुछ टिश्यू पेपर हैं, एक ये डिप निकली है जी, और ये है एक बर्गर। और इन्होंने बोला था कि एक बच्चों के लिए कुछ गिफ्ट निकलेगा, जो निकला है जी।
किंडर जॉय।
ये तो होता ही है बच्चों का, तो ये फेवरेट ही है।
हम्म।
और इसके अंदर कुछ नहीं है जी। अब आपको सबसे पहले मैं बर्गर ओपन करके दिखाता हूँ कि इन्होंने बर्गर कौन सा दिया है। चलो जी बर्गर देखते हैं उसकी लुक कैसी है। The burger club की जो है ना खासियत है भाई कि इनके बर्गर के जो ऊपर जो है तिल लगे होते हैं, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं ना बेटा।
हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है।
और चीज़ स्लाइस है जी, अंदर देखते हैं वेजेस वगैरह, लेटस है, मेयोनीज वगैरह लगी हुई है। चीज़ स्लाइस देखो यार, अनियन लगा हुआ है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये है जी नीचे हमारी आलू पैटी और नीचे कुछ रेड कलर की सॉस लगा रखी है। बर्गर बहुत सॉफ्ट है, ये देखो यार आप, क्या बढ़िया लग रहा है, अच्छा लग रहा है ना।
हाँ।
और साथ में ये हमारे फ्राइज, इसको भी मैं इसी में डाल देता हूँ। आप देखो काफ़ी सारे हैं यार, एक बच्चे के लिए जो है ना मेरे ख्याल से इतना मील काफ़ी है। और इन्होंने इसका नाम भी यही रखा है किड्स मील। और प्राइस मैं आपको बाद में बताऊंगा। ये इसमें साथ में इसके अंदर वो टॉय और वो होती है क्रीम वगैरह, दो पार्टीशन होते हैं। ठीक है जी, अब आपको दिखाते हैं जो मैकडोनल्ड से हमारा हैप्पी मील आया है उसके अंदर क्या क्या मिला है। अच्छा सबसे पहला फ़र्क पंकज, अरे पंकज तो आज हमारे साथ है ही नहीं, मुझे आदत है ना पंकज वाले।
नोना बोलो ना।
नोना, सबसे पहला फ़र्क नज़र आ रहा है जी पैकिंग का काफ़ी फ़र्क है। ये प्रॉपर जो है ना बैग काफ़ी अच्छा है, जो कि मैं सही से पता नहीं खोल पाऊंगा कि नहीं। हाँ खुल गया भाई।
हाँ।
और इसके लिए तो मुझे खड़ा ही होना पड़ेगा। इसके अंदर एक हमारा एक पैकेट है, कुछ ओ भाई साहब, ये क्या निकला है जी? ये आपको दिखाते हैं अभी। ये बहुत बढ़िया गिफ्ट निकला है, एक टॉय निकलना था। अब पैकिंग देखो कितना फ़र्क आ गया। तो जी ये दोनों पैकेट बाद में खोलेंगे, सबसे पहले क्योंकि किड स्पेशल है तो आपको दिखाते हैं कि जी ये निकला है जी can animal walk on water. मेरे ख्याल से ये वो बुक होती है जिसके अंदर वो पानी वगैरह कुछ डालो ना। बाकी तो जी बच्चों को ज़्यादा नॉलेज है, फिर भी अच्छा लग रहा है मुझे ये गिफ्ट इसके मुकाबले। इसमें निकला है जी ये गिफ्ट, और इसमें अच्छा, अरे ये तो कुछ स्टोरी टाइप का है यार, है ना?
स्टोरी भी है इसमें।
हाँ इसमें स्टोरी है। मुझे लगा था वो पानी डालने वाला आता है ना जिसमें कलर आ जाते हैं, तो काफ़ी अच्छा है जी। ठीक है, बच्चों को कुछ मिलेगा ही सीखने को। अब ये वाला पैकेट खोलते हैं, इसमें क्या आया है जी? टिश्यू पेपर है, एक केचप है, और ये है जी हमारा मैक वेजी बर्गर। तो दोनों में ही हमें बर्गर मिले हैं बच्चों के लिए, और इसमें भी वाइट तिल लगे हुए हैं ऊपर, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऊपर ये देख रहे हो काफ़ी अच्छे मेयो वगैरह, लेटस है, आलू पैटी काफ़ी अच्छी लग रही है, और नीचे कोई सॉस वगैरह नहीं है। ठीक है, प्याज वगैरह कुछ होता तो मज़ेदार होता, बाकी बंद देख लो काफ़ी फ्रेश है यार। तो एक चीज़ तो ये हो गई जी। अब इसमें देखते हैं इसमें क्या आया है। और इसमें है जी हमारे पास जूस निकला है, ये है हमारा आ, सुपर पावर चॉकलेटी फ्लेवर है, ये अच्छा निकला है। देखो उसमें उन्होंने पेप्सी दी थी। तो ये है जी हमारा pineapple tidbit in pineapple juice. तो पाइनएप्पल के पीसेस हैं और वो पाइनएप्पल जूस के अंदर ही डाल रखे हैं। तो दो तो चीज़ें देखो हेल्दी समझ लो एक तरह से, है ना। उसमें भी बन में भी जो है लेटस वगैरह डला हुआ है, ये इन्होंने जूस दिया है, कोल्ड ड्रिंक नहीं दी जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। तो ये तीन चीज़ें निकली हैं हमारी मैकडोनल्ड से। और मैं आपको दिखा देता हूँ हमारा the burger club से क्या आया था। ये तीन चीज़ें हमारी आई है जी, फ्राइज, बर्गर और ये पेप्सी 200 सौ एम एल की। ये तीन चीज़ें आई हैं हमारी the burger club से। और भाई अब आ रही है जी फूड टेस्ट करने की। और अभी जो आपने सारा का सारा क्लोज लुक देखा ना, वो वीडियो शूट करी है मेरी सिस्टर ने। तो अब कैसी वीडियो शूट हुई है ये तो एडिटिंग के टाइम पे पता चलेगा। उम्मीद करता हूँ कि अच्छी हुई हो, वो फर्स्ट टाइम उसने करी है। इन दोनों में से सबसे बेस्ट कौन सा लग रहा है तेरे को?
मेरे को ये वाला।
ये वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ठीक है, अब बारी है जी टेस्ट करने की। कहाँ से शुरुआत करें, यहीं से शुरू करें या यहाँ से the burger club से?
यहाँ से।
यहाँ से सबसे पहले जी हम टेस्ट करने लगे हैं इनका ये जो बर्गर है ना, इसको टेस्ट करते हैं और जैसा लगेगा बेटा खाने के बाद पताना है, ठीक है? वैसे तो तेरे को पता ही है, करे टेस्ट। चलो जी।
ठीक है, अच्छा है, टेस्टी है। हल्का सा जो है ना वो मेयोनीज नहीं है, कुछ क्रीम वगैरह लगा रखी है, ये चीज़ मुझे अच्छी लगी है। हल्का सा लेटस का पता चल रहा है और जो वेजेस जो पैटी है ना उसमें मटर और आलू का जो है वो फ्लेवर अच्छा आ रहा है। हल्का हल्का सा ड्राई है, आई थिंक केचप वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी। कैसा लगा बेटा तेरे को?
बहुत अच्छा है और थोड़ा सा ड्राई भी है।
है ना, ड्राई है ना, थोड़ा सा इसके साथ आपको केचप की ज़रूरत पड़ेगी। और वैसे ओवरऑल टेस्ट अच्छा है। अब इसके बाद तो भाई इसमें जो है ना ये पाइनएप्पल रह गया और ये रह गया जी हमारा मिल्क शेक। तो इसको टेस्ट करते हैं। पहले क्या करना है बेटा, पाइनएप्पल। तो भाई अब जो है ना हम पाइनएप्पल टेस्ट करने लगे हैं और इस जो इसके अंदर जो सिरप है ना वो भी पाइनएप्पल जूस ही है। करे टेस्ट, बहुत बढ़िया है, फ्रेश लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। जूस भी जो है ना वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। और जी अब बारी है जी ये मिल्क शेक जो है ना चॉकलेट फ्लेवर में जो हमें मिला है, जो मुझे अच्छा लग रहा है। इन्होंने कोल्ड ड्रिंक नहीं दी, जो बच्चों के लिए हैप्पी मील है बच्चों के लिए, तो कोल्ड ड्रिंक ना ही हो तो ज़्यादा अच्छा है। ओ ये तो पाइनएप्पल वाले से भी ज़्यादा स्वाद है, है ना? आ, ओ भाई इसका प्राइस इन्होंने लिखा हुआ है एट्टी फाइव रुपीज़ का है ये, तो उसके हिसाब से तो फिर ठीक है भाई। अब मैं आपको इसका प्राइस बता देता हूँ दोस्तों। इसका हमने जो पे किया है ना वो हमने पे किया है जी तीन सौ तीस रुपये। तो तीन सौ तीस रुपये में ये तीन चीज़ें और एक ये बुक मिली है। अब बारी है जी the burger club को टेस्ट करने की। करें सबसे पहले हम ये जो प्यारे प्यारे से हमें फ्राइज़ मिले ना इनको टेस्ट करते हैं, जो कि मुझे लगता है सारे बच्चों को ना बहुत पसंद आते हैं, है ना?
बहुत अच्छे हैं।
है ना, टेस्टी हैं, बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं और नोना के तो फेवरेट हैं। तो जी फ्राइज हमने टेस्ट कर लिया है और अब बारी है जी बर्गर टेस्ट करने की। करें टेस्ट बेटा? चलो जी। यार मुझे जो है ना ये बर्गर काफ़ी अच्छा लगा, बहुत फ्रेश है, काफ़ी जूसी है और इसकी पैटी भी जो है ना काफ़ी स्वाद लग रही है। नोना से पूछते हैं तेरे को बेटा कैसा लगा ये वाला बर्गर,
बहुत अच्छा है, जूसी है, फ्लेवर भी अच्छे हैं।
है ना? और चीज़ स्लाइस भी अच्छा लग रहा है दिखने में, है ना?
हाँ।
अब ये बता, तूने ये वाला भी टेस्ट कर लिया, ये वाला भी टेस्ट कर लिया, अब दोनों में से कौन सा बर्गर तेरे को ज़्यादा अच्छा लगा?
ये वाला।
ये वाला। मुझे भी भाई the burger club का जो बर्गर है ना ये काफ़ी अच्छा लगा। फ्राइज भी है, तो एक बंदे का ना मेरे ख्याल से ये किसी बड़े का भी अगर पेट भरना हो ना तो ये वो ले सकता है। बस ये एक माइनस पॉइंट है कि कोल्ड ड्रिंक की जगह अगर ये भी कोई रियल मी वगैरह का जो है ना, रियल के जो जूस वगैरह आते हैं, अगर वो हो साथ में तो परफेक्ट पैकेज हो जाएगा बच्चों के लिए। इसका नाम है किड्स मील और ये है हैप्पी मील। इसका मैंने आपको प्राइस बता दिया भाई, ये है तीन सौ तीस रुपये का जो हमने स्विगी से मंगवाया है। और ये मुझे पड़ा है जी एक सौ चौंतीस रुपये का आफ्टर डिस्काउंट। स्विगी में इनका कोई डिस्काउंट चल रहा था और वैसे भी ना ये वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, अगर मैं डिस्काउंट नहीं भी लेता तो थोड़ा सा डिस्काउंट के बाद ये मेरे को वन थर्टी फोर रुपीज़ का पड़ा है। तो अगर वैल्यू फॉर मनी देखना है तो मुझे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और अगर थोड़ा सा हेल्थ वाइज देखना चाहते हो, अब ये एट्टी फाइव रुपीज़ का है तो I think कुछ ज़्यादा ही बढ़िया होगा। ये तीन सौ तीस रुपये का है जी। ये अब आपने डिसाइड करना है कि इन दोनों में से आप कौन सा अपने बच्चों को देना चाहते हो। इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि पंकज की तबीयत नेक्स्ट वीडियो तक ठीक हो जाएगी। इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना, चैनल को
सब्सक्राइब करो और हाँ घंटी वाला बटन दबाना ना भूले।
मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई बाय Bye.
Bye bye.